Hello everyone, welcome to Magnet Brains competition. मैं आपका reasoning गुरु शांतनु आपके सामने आ चुका हूं एक और धमाकेदार अनाउंसमेंट के साथ। जैसा कि हम लोग आपको पता होगा, एक लाइव सेशन के थ्रू आपको यहां पे इंट्रोड्यूस करे थे कि जल्दी ही हम लेके आ रहे हैं IBPS PO की प्रॉपर क्रैश कोर्स, और साथ ही साथ हम ले आने वाले हैं आने वाले टाइम पे आरआरबी जो क्लर्क था उसका मेंस का बैच, वो भी लाइव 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 लाइव, वो बैच लाइव आएगा। ये बैच हमारा अभी प्रीमियर में चल रहा है। तो भाई आज उसके शुभारंभ श्री गणेशाय हम करने जा रहे हैं, तो हमारे साथ प्रॉपर बने रहिएगा इस पूरे एक महीने, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपने IBPS PO का फॉर्म भरा है और आपके सपने में एक सपना आपने ये भी देखा है कि इस बार का हम IBPS PO का एग्जाम क्रैक करेंगे, स्पेशली अगर बात Prelims की करें, तो वो सपना अब पूरा करने की बारी आ चुकी है। हम और कह सकते हैं हमारी टीम आपके लिए रेडी हो चुकी है। क्या आप भी हमारे साथ कंप्लीटली रेडी हैं? क्योंकि सर एक बहुत ही सिंपल सी बात मैं आपको बताऊं या एक बहुत ही सिंपल सी कहानी आपको सुनाऊं, तो आज उस शुभ घड़ी का कह सकते हैं कि पहला दिन है। आज हम बात करने वाले हैं भाई हमारा जो क्रैश कोर्स आपके सामने लेके आएंगे उसकी कंप्लीट स्ट्रैटेजी, या कह सकते हैं दूसरी भाषा में कंप्लीट रोड मैप की इस पूरे एक महीने, इस पूरे तीस दिन के क्रैश कोर्स में आपको हम क्या क्या पढ़ाएंगे, किस तरीके से कवर कराएंगे, किस टॉपिक से कितने मार्क्स ग्रैब कराएंगे, तो ये पूरा का पूरा जो सिनेरियो है वो आपको आज मिलने वाला है। तो कह सकते हैं भाई शुरुआत करने से पहले थोड़ा उस चीज़ को जानते हैं, समझते हैं, तो उसके बाद किसी चीज़ को आप शुरू करोगे तो एक अलग ही आनंद आएगा, एक अलग ही मज़ा आएगा, एक अलग ही कह सकते हैं अचीवमेंट की तरफ आप वहाँ पे बढ़ोगे। तो शुरू करें फिर। चलने से पहले अगर आपको बता दें कि आप मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सबसे पहला काम सब कुछ छोड़ के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि Magnet Brains का जो ये ऑफिशियल कंपटीशन चैनल है आपको कंपटीशन के जगत के जितने भी गवर्नमेंट सेक्टर के एग्जाम्स हैं उनकी प्रिपरेशन करवाता है बिल्कुल फ्री। याद रखिएगा, बिल्कुल फ्री ही, किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं। याद रखना, पूरे भारत में मेंस का कोई फ्री बैच नहीं पढ़ाता, हम आपके सामने फ्री पढ़ाएंगे, हम आपको फ्री में सब कुछ देंगे, Prelims भी फ्री में पढ़ाएंगे, मेंस भी फ्री में पढ़ाएंगे, हुआ तो इंटरव्यू के सेशंस भी आपको हम दिखाएंगे, कराएंगे, आपके लिए पूरी मेहनत करेंगे और उम्मीद यही रखेंगे कि आपका सिलेक्शन ही हो जाए और कोई if but वाली कंडीशंस ना बने। आरआरबी पीओ का क्रैश कोर्स हम लोगों ने लॉन्च करा था थर्टी डेज का और फॉर्चुनेटली बहुत सक्सेसफुल रहा था, बच्चों ने उसको बहुत एंजॉय किया था और बच्चों ने कहा भी था कि सर उसको हमने पढ़ा, उसको हमने रेगुलर पढ़ा और उसका रिजल्ट ये निकला कि हमारे सेशंस बहुत, क्वेश्चंस बहुत अच्छे गए थे, सेशंस जो भी reasoning के आए थे और जो कह सकते हैं मैथ्स के क्वेश्चंस वहाँ बने थे, सब कुछ बहुत सिंपल था। आप लोगों ने जो स्टैंडर्ड सेट किया था उसके बाद तो वो तुम बच्चों वाले क्वेश्चन लग रहे थे।
और कई बच्चों ने यहाँ पे 40 आउट ऑफ 40 reasoning में करा, मुझे स्पेशली अपने स्कोर कार्ड भेजे। तो मैं भी आपको इतना बता दूं कि वादा करता हूं कि अगर आप प्रॉपर इस पूरे 30 दिन में मेरे साथ रहेंगे तो आपको reasoning में एक भी प्रश्न की दिक्कत नहीं जाएगी, ये मेरा वादा आपसे। तो बस हमसे जुड़े रहिए, बने रहिए, कोशिश करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा तक ये बात पहुंचाएं कि एक ऐसा चैनल है जो आपको सब कुछ फ्री में देने जा रहा है, ठीक है। तो ज़्यादा बात न करते हुए हम अपने प्लान पे आते हैं। आज बहुत ज़्यादा लिखवाऊंगा नहीं आपको, सिर्फ बताऊंगा कि इस एक महीने के रोड मैप में IBPS PO की लगभग 6000 प्लस वैकेंसी जो आई हैं उनको ग्रैब कैसे करना, स्ट्रेटजी बना के काम करेंगे तो ही अच्छे से हो पाएगा भाई, ठीक है ना। चलिए तो भाई इस सेशन को प्लीज़ लाइक और शेयर कर देना, यही एक उम्मीद आपसे है। और, और दूसरी उम्मीद अगर मैं बताऊं आपको तो सबसे इंपॉर्टेंट बात, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है बेटा। आ, अगर बात करें स्ट्रेटजी की तो आपको सबसे पहले पता होगा, बहुत अच्छे से पता होगा, मेरे ख्याल से सबको जानकारी भी होगी बेटा। याद रखना, अंडर एस्टिमेट किसी चीज़ को मत करना। सर ये क्या बता रहे हो, इतना टाइम थोड़ी हमारे पास फोकट का टाइम है कि यही सब हम करेंगे। आप तो सीधे पॉइंट पे आओ। तो याद रखना बेटा, ओवर कॉन्फिडेंस हमेशा ले डूबा है अच्छे अच्छों को। आप बिल्कुल जड़ से एकदम शुरू करो चीज़ों के बारे में जानना। मुझे पता है कि हो सकता है आपको चीज़ें पता होंगी, लेकिन शायद मैं आपको कुछ अच्छा दे दूं जो आपके लिए बहुत काम आ जाए। तो पॉइंट सारे इंपॉर्टेंट हैं। और कल से हमारा सेशन आपके सामने एक्टिव हो जाएगा। 25 तारीख हमने कहा था, वादा किया था, तो 25 तारीख से ऑफिशियली हमारा क्रैश कोर्स लॉन्च हो जाएगा। आज की जो क्लास हमारी है, इस क्लास में हम सिर्फ और सिर्फ आपको बताएंगे कि किस तरीके से सारी चीज़ें मिले। और आप अच्छी बात बता दूं आपको, तो मेरी क्लास आपको हालांकि प्रीमियर फॉर्म में मिलेगी, आ, रोज डेली को रात को 8 बजे आप देखना, डेली रात को 8 बजे आपको reasoning का सेशन मिल जाएगा। और ये reasoning का जो सेशन होगा 8 बजे रात को डेली आपको मिलेगा। एक घंटे का, डेढ़ घंटे का जो भी सेशन होगा ज़रूर देख लीजिएगा, शेयर भी लोगों को करिएगा, और ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। साथ ही साथ ये तो हमारा क्या होगा, ये हम टारगेट करेंगे किसको इसमें पूरी तरह से IBPS PO, और आप ये कह सकते हो कि क्लर्क। अगर आपने क्लर्क का फॉर्म भरा है तो इसका मतलब ये नहीं कि सर ये तो आपने पीओ का पूरा बना दिया, सर क्लर्क भी इसी में आ जाएगा, क्योंकि मैं मानता हूं कि स्टैंडर्ड अगर हाई रखोगे तो बेसिक लेवल तो कवर हो जाएगा। तो आप ये मान के चलो कि क्रैश कोर्स पीओ और क्लर्क दोनों को ध्यान में रख के बनाया गया है और उन्हीं के रिस्पेक्ट में हम बात करेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि सिर्फ S I B P S P O को ही टारगेट करेंगे, IBPS PO के साथ साथ क्लर्क को भी लेके चलना है, ठीक है ना। टारगेट आपको पता होगा कि चाहे क्लर्क हो चाहे पीओ हो, दोनों में 35 क्वेश्चन की reasoning आने वाली, 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स के आपको मिलने वाले हैं। तो टारगेट हमारा कहाँ तक रखें, कितना पढ़ लें सर कि हमको नंबर अच्छे से अच्छे मिल जाए और सबसे बड़ी बात हमारा एग्जाम क्वालिफाई हो जाए। आपको पता होगा कि 35 की reasoning आएगी, 35 की क्वांट आएगी आपकी, है ना, मैथ्स, और बेटा 30 मार्क्स की आपकी इंग्लिश आएगी।
और अगर बात करूं मैं तो ये एक ऐसा सब्जेक्ट है इंग्लिश जिसमें आप कितना भी पढ़ लो कम होता है, जितना भी पढ़ लो कम होता है, और कितने भी रूल्स याद कर लो एग्जाम में आपका खुद का लॉजिक काम आता है। तो इसको थोड़ा सा आप अपने तरीके से मेहनत करोगे, शायद इसीलिए मैथ्स और reasoning की इंपॉर्टेंस बढ़ जाती, क्योंकि इनके मार्क्स के बाद ये नंबर जो दांत मिलते हैं ना इंग्लिश के, ये बोनस होते हैं बेटा। और ये बोनस मार्क्स ऐसे होते हैं कि जितने नंबर आप इसमें खींचना खींच लो, कवर कर लो, ये जितना आपको मिलेगा उतना आपको बोनस मिल जाएगा और आप एग्जाम क्वालिफाई करोगे। तो मेरा ऐसा मानना है कि अगर reasoning की बात करूं मैं, सिर्फ reasoning की बात करूं मैं, तो reasoning चूंकि मैं पढ़ाऊंगा आपको, मैथ्स वाले सर आपको मैथ्स भी प्रॉपर पढ़ाएंगे, क्योंकि मुझे लगता है कि इन दोनों में आपको कमांड अगर बन गई तो आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाएगा। सिर्फ यही नहीं, भारत में जितने भी एग्जाम्स आप देने वाले, तो reasoning में कितना आप कर लोगे कि आपका सबसे बेस्ट होगा। तो मैं हर बच्चे से ये एक्सपेक्टेशन नहीं लगा सकता कि भाई वो पैंतीस के पैंतीस क्वेश्चन कर दे, हो सकता है ना बने क्वेश्चंस, दिक्कत में आ जाए, लेकिन एटलीस्ट आप 25 से 30 में तो रहेंगे, 25 टू 30 में तो आपको रहना ही है, you don't have any option. लेकिन अगर आप 25 से 30 में reasoning में हैं तो थोड़ा प्रेशर यहाँ बढ़ जाएगा, मैथ्स के लिए प्रेशर बढ़ जाएगा, क्योंकि मैथ्स भी आपको कम से कम 20 से 25 तो करने पड़ेंगे। मैथ्स भी आपको कितना करना पड़ेगा, 20 से 25 तो करना पड़ेगा। सोचो अगर तुमने 30 कर दिए reasoning में और 25 कर दिए मैथ्स में और मान लो 15 कर दिए इंग्लिश में, तो तुम्हारा जो स्कोर हो जाता है, सोचना तुम्हारा जो स्कोर हो जाता है एक बहुत अच्छे स्कोर पे आज चले जाते हो 70 के। 30 20 50 5 55 5 60 और 10 70, यानी 70 का स्कोर जो है वो कोई बुरा स्कोर नहीं माना जाएगा। लेकिन मैं फिर से बता दूं टारगेट कितना रखना है। देखो भाई, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो मैटर नहीं करता। मेरे से एक बच्चे ने बड़ी अच्छी बात कही थी कभी एक समय, एक बड़ी अच्छी बात कही थी। अक्सर भारत में मैंने नोटिस किया है कि लोग कहते हैं sir category category S C S T O B C, मैं तो जनरल कैसे करूं, बहुत कम नंबर। एक बच्चे ने बड़ी अच्छी बात कही थी, सर एग्जाम में इतने नंबर ला दो, एग्जाम में इतने नंबर ला दो कि लोग आपकी कैटेगरी ना देखें, आपके मार्क्स देख के बोल दें कि भाई ये बच्चा क्वालिफाई होगा। बहुत भारी बात है भाई, इतने मार्क्स ला दो। अरे भाई 100 में लाओ ना 90 नंबर, लाओ ना पंचानवे नंबर, 95 मार्क्स लेके आओ। कौन है जो तुम्हारी कैटेगरी देखेगा? तुम जनरल हो, ओबीसी हो, तुमको डायरेक्टली क्वालिफाई करेगा भाई कि यार इतने नंबर हैं कि सोच ही नहीं सकते कि इसको क्वालिफाई करें कि डिस्क्वालीफाई करें, मिड में रखें, तुरंत क्वालिफाई करेगा। तो ये जो खेल है ना, ये खेल किस पे चलेगा? तुम्हारे मार्क्स पे। तो मैं फिर से फोकस करूंगा, आप जनरल से हो तो परेशान मत हो, आप ओबीसी से हो तो परेशान मत हो, आप एससी एसटी से हो कुछ मत सोचो। अब एससी एसटी वाले बच्चे भी यहाँ दिमाग लगते हैं, बस भैया हमको 50 से 55 कर लेना है, काम खत्म। इतने से काम नहीं बनता।
आप अपनी रीच बढ़ाओ, आप कोशिश करो कि यार टारगेट अगर 100 का है तो 100 में 90 वाली तैयारी करना है कम से कम। तो बेटा अगर 90 की तैयारी करोगे तो 90 नहीं आएंगे, लेकिन 80 ला दोगे। लेकिन तैयारी ही 50, 55, 60 की करोगे तो फेल होने के चांसेस शत प्रतिशत हो जाएंगे। समझ में आई बात मेरी? बहुत भारी बात है, जानने आपको ज़रूरी है। तो मैं क्या कह रहा हूँ, देखो भाई, ये देखो थोड़ा सा कहानी यहाँ पे उलटफेर हो सकता है। अगर आपने reasoning की बात करूं मैं, तो बेटा reasoning में अगर आपने मान लो 35 क्वेश्चन में 35 कर दिए, जो कि बहुत ही सिंपल टास्क है, मैं करवाऊंगा आपको, सिर्फ ये क्रैश कोर्स पूरा 30 दिन पढ़ लेना, 35 के 35 ना आए तो कहना, लास्ट में आपको मॉक भी कराऊंगा, टाइमर के साथ कराऊंगा बेटा, एग्जाम के माहौल के साथ आपको बिठाऊंगा, देखता हूं कैसे नहीं बन पाता है। तो भाई साहब 35 के 35 अगर आप इस पे ला दिए और सोचो reasoning के बाद मैथ्स में आप 25 तक पहुंच गए, और इंग्लिश में मैं आपसे ज़्यादा उम्मीद नहीं लगाऊंगा, 15 ही लेके चलूंगा, तो आप 75 में जाते हो, जो कि बहुत सेफ टोटल होता है, बहुत सेफ टोटल होता है। और इस सेफ टोटल पे ही आप खेलोगे तो मैं ख्याल से, मेरे ख्याल से बेस्ट है, मेरे ख्याल से बेस्ट है, ठीक है ना। कट ऑफ जो है इस बार की एक्सपेक्टेशन के हिसाब से पैंसठ तक, पैंसठ से 70 के बीच में कट ऑफ होने वाला है, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा। और कम गया तो प्लस पॉइंट है, ज़्यादा गया तो दिक्कत हो सकती है, लेकिन फिर भी आप सेफ रहोगे। 75 का टारगेट इस साल रखना है कम से कम, याद रखना कम से कम 75 का टारगेट रखना है, उसके ऊपर जा रहे हो तो well and good. Okay guys, चलिए तो थोड़ा सा काम करना शुरू करो भाई। यहाँ पे कई बच्चे मुझसे पूछते पाए जाते हैं कि सर स्पीड कैसे बनाएं, नंबर तो अटैम्प्ट हो जा रहे हैं, स्पीड कैसे बनाएं। तो बेटा स्पीड बनाने के लिए आप रेगुलर मॉक टेस्ट देना शुरू करो, मॉक देना शुरू करो। सर कौन सा मॉक अच्छा होता है? कोई सा ले लो यार, हमको कह रहे हैं जो मॉक आप देते हो वही मॉक मॉक एग्जाम में नहीं आता, तो कहीं से लगाओ, बड़ी सारी साइट्स हैं, फ्री में भी आपको मॉक्स अवेलेबल है, उठाओ लगाना शुरू करो, आप क्वेश्चंस पढ़ो। हाँ, एक रिक्वेस्ट आपसे यहाँ पे करूंगा कि आप बुक से मत पढ़ो, बुक पे बहुत डिपेंडेंट मत हो जाओ, क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप बुक पे पढ़ते हो तो भाई बुक आपको इसलिए भी थोड़ा सा यहाँ पे मैं रोकूंगा, इसका बड़ा कारण ये भी है कि एग्ज़ाम तुमको देना है ऑनलाइन और तुम ऑफलाइन पढ़ोगे तो यार एक बहुत ही ड्रॉबैक वाली सिचुएशन हो जाएगी। वही बात हो जाएगी ना, खेलना है लॉर्ड्स के मैदान पे और प्रैक्टिस तुम गली क्रिकेट की कर रहे हो। तो आपको एक बात का ख्याल रखना है, जानना है कि आपको मॉक लगाना है, ऑनलाइन लगाना, और कोशिश करना कि मोबाइल फ़ोन को सामने रखें। लैपटॉप है तो वेल एंड गुड, और लैपटॉप में भी कोशिश करना कि माउस अलग से रखना, जो फॉर्मेट आपको एग्जाम में मिलेगा, ठीक है। मॉक लगाइए। कहते हैं ना कि अगर आप पहले दिन जिम जाते हैं तो आपकी बॉडी नहीं बन जाती, आप पहले दिन रनिंग करने जाते हैं तो आप बहुत अच्छे रनर नहीं हो जाते, स्प्रिंट रनर नहीं हो जाते। आप, आप स्विमिंग करने जाएंगे तो पहले दिन आप बहुत अच्छे स्विमर नहीं हो जाते। डेली डेली आप करिए, प्रैक्टिस करते रहिए, डेली करिए, डेली करिए, तो एक समय ऐसा आएगा कि आप बहुत ही परफेक्ट रनर, बहुत ही परफेक्ट बॉडी शेप वाले या बहुत ही परफेक्ट, अ, स्प्रिंट रनर हो जाएंगे, स्विमर हो जाएंगे।
तो ये सारा खेल किसका है बेटा? प्रैक्टिस का। और कहते भी हैं कि practice makes a man perfect. समझ में आई बात? तो घबराना नहीं है। जितने भी बड़े नाम आपने सुना होगा, आपके आसपास के जितने भी लोग जो एग्जाम क्वालिफाई कर चुके होंगे, वो एक दिन एक रात में नहीं निकलते एग्जाम्स। बड़ी मेहनत लगती है, लोग गिरते हैं फिर उठते हैं, हो सकता है फिर गिरते हैं फिर उठने का जज्बा रखते हैं। यही तो है हमारी लड़ाई बेटा। अपनी गलतियों पे काम करो, क्या गलती हो रही, क्या हो रही। आज मैं बताऊंगा पूरा अच्छे से, सेशन पूरा देखना। आप ये मत कहना अरे क्या ही पका रहा है, ना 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 ना, पका नहीं रहा हूं बेटा, एक्सपीरियंस है। ऑलमोस्ट 13 प्लस एक्सपीरियंस के साथ आपके सामने खड़ा हूं। 13 इयर्स प्लस का एक्सपीरियंस मेरे पास है और इस फील्ड में महारत हासिल किया हुआ। तो मुझे पता है कि एक स्टूडेंट को क्या प्रॉब्लम हो सकती है, तो उस प्रॉब्लम पे ही तो काम करना। आज का सेशन यही है भाई, हम रोड मैप तो बताएंगे कि इस पूरे महीने में हम आपके साथ क्या करने वाले हैं, किस तरीके से आपको पढ़ाएंगे, लेकिन आपको बताएंगे पढ़ना कैसे, कैसे हम बाकियों से अलग हो सकते हैं। तो वाई कह सकते हैं कि आ, क्यों नहीं ऐसा हम कर सकते हैं जो हम बाकियों से अलग दिखें, क्योंकि भीड़ में चलोगे तो कभी आप सफल नहीं होगे, हमेशा भीड़ से अलग करना पड़ेगा। और एक बड़ी अच्छी कहावत मेरे पिताजी हमेशा कहते थे कि भीड़ में खड़ा होना मकसद नहीं है मेरा, भीड़ में खड़ा होना मकसद नहीं है मेरा, भीड़ जिसके लिए खड़ी है वो बनना है मुझे। तो वो अगर बनना है तो बस कुछ अलग करो ऐसा कि भीड़ से निकल के भीड़ तुम्हारे लिए खड़ी हो बेटा। बस मोटिवेशन ध्यान रखना, तो मॉक टेस्ट का रोल थोड़ा बढ़ जाएगा। साथ ही साथ I humble request to all my dear students कि आप डेली कम से कम 20 से 25 सिंप्लीफिकेशन सिंप्लीफिकेशन 20 से 25 सिंप्लीफिकेशन और सिंप्लीफिकेशन के साथ साथ सीरीज मैथ्स में ये डेली आपको करना है। अब से लेकर कब तक? टिल एग्जाम्स डेली। आप जो पढ़ते हो पढ़ो, मॉक लगाते हो लगाओ, लेकिन daily you have to focus your simplifications and as series as well. तो मतलब यहां पे ऐसा क्या होगा, आपकी एक्यूरेसी प्लस आपकी थोड़ा स्पीड, कैलकुलेशन स्पीड बढ़ेगी बेटा, that is well enough for you. और इसके अलावा ये तो बात हो गई मैथ्स की, reasoning का अगर ले, ले लूं डेटा बेटा, तो reasoning में क्या करना है, तो भाई साहब reasoning में डेली कम से कम पांच पजल लगाने, पांच पजल ये रूटीन में रखना है कि पांच पजल लगानी ही लगानी है Prelims लेवल की, Prelims लेवल की डेली करना है। और जब आप पहली पजल लगाते, लास्ट की दो पजल जो लगाइए वो टाइमर के साथ लगाइए। भाई आपने एक पजल उठा ली, चलो मैं कह रहा हूं बुक से उठा ली, फोन में टाइमर लगा लिया और क्वेश्चन शुरू कर दिया। कितना टाइम हो रहा है डजेंट मैटर, आप लगाते चलो लगाते चलो।
जब क्वेश्चन बन जाए तो जरा टाइमर को रोको, और वो जो टाइम आया है, मान लो आपने तीन मिनट ले लिया क्वेश्चन करने के लिए, तो आपने कॉपी पे लिखो सोल्यूशन के ऊपर थ्री मिनट इतने सेकंड आपने इस क्वेश्चन के लिए लिए। अगला पजल लगाना शुरू करो थोड़ा सा रेस्ट करके, फिर उस पर टाइमर नोट करो। पांच पजल लगानी है, लास्ट के दो में टाइमर लगा लो। आप नोटिस करोगे धीरे धीरे ये टाइम कम होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि पजल का कंसेप्ट आपको समझ में आ जाएगा, भाई ये क्वेश्चन ऐसे करते हैं, ये क्वेश्चन ऐसे करते हैं। धीरे धीरे आप चीज़ें बनाना शुरू कर दोगे और डेफिनेटली आप नोटिस करोगे कि आपकी स्पीड ग्रो हो रही है। वादा है, कई बच्चों ने करा, मैंने करवाया, उसका रिजल्ट कि वो आज जॉब कर रहे हैं। आप भी करो, आपके साथ ही होगा। ये दो चीजें साथ ही साथ। अब चूंकि मैथ्स और reasoning कर लिया तो एक इंग्लिश का भी उठा लो बेटा। तो इंग्लिश में क्या करोगे, तो इंग्लिश में ज्यादा नहीं, एक एक रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन उठा लो बेटा, जिसको कहते हैं आरसी, ठीक है। एक आरसी उठा लो, एक पैसेज उठाओ, उसको सॉल्व करो, चाहे वो बुक से कर सकते हो बुक से करो, ऑनलाइन कर सकते हो और से ऑनलाइन करो, एक आपको करना है। तो मतलब ये एक महीने जो हम पढ़ाएंगे वो तो ठीक है, इसके अलावा आपको तीनों सब्जेक्ट में ये काम करना है। लिखित रूप से दे रहा हूं, रिजल्ट आएगा, रिजल्ट आएगा बेटा, ये मेरा वादा। आज पहला दिन है तो सोच रहा हूं कि आपको थोड़ा सा चीज़ें बता दूं, क्योंकि इसके बाद तो हम शुरू हो जाएंगे पढ़ाना और आप पढ़ने लग जाओगे तो शायद मैं आपको ये चीज़ें ना बता पाऊँ। इंग्लिश आरसी पे डिपेंड है, reasoning पजल पे डिपेंड है, और मैथ्स लोग कहते हैं डीआई, लेकिन मैं कहता हूं सिंप्लीफिकेशन सीरीज। डीआई सबसे नहीं बनती, डीआई बनने के लिए टॉपिक्स क्लियर होने चाहिए अर्थमेटिक के, सबको कहाँ क्लियर होते हैं। तो भाई साहब अगर ये क्लियर है तो आपके दस नंबर तो फिक्स है ना, दस नंबर तो फिक्स है भैया, Prelims के दस नंबर। और उसके बाद जब आप इतना पढ़ते हो तो धीरे धीरे भाई हमारे टॉपिक्स हमारे सर तो पढ़ाएंगे आपको, मैथ्स वाले पंकज पांडे सर तो पढ़ाएंगे, तो वहां पे आपका डीआई भी क्लियर हो जाएगा। क्लियर? चलिए तो अब मैं आपको एक एक करके जरा बताऊंगा कि अब हम क्या करने वाले हैं, कैसे करने वाले हैं, किस तरीके से करने वाले हैं। देखो भाई, अब हमारे इंट्रोडक्शन की बात करें तो पहले तो मैं आपको क्या पढ़ाऊंगा, ये टॉपिक कहेंगे अल्फाबेटिकल, पेन चेंज कर लेता हूं थोड़ा सा मैं, अल्फाबेटिकल एंड मिसलेनियस सीरीज, ये टॉपिक आपको पढ़ाऊंगा, वर्णमाला एवं विविध श्रृंखला। भाई साहब इस सीरीज से आपके एग्जाम में पांच मार्क्स के क्वेश्चन बनेंगे। कितने के बेटा? पांच मार्क्स के। और बहुत हाई फाई क्वेश्चन नहीं आएगा, बहुत हाई फाई क्वेश्चन नहीं आएगा, सिंपल क्वेश्चन होंगे। आप बना भी लेते हैं एग्जाम में, आरआरबी पीओ का एग्जाम दिया होगा रिसेंटली आपने, आरआरबी क्लर्क दिया होगा, आईबीपीएस क्लर्क आप देंगे तो बन जाएंगे क्वेश्चंस, आराम से बनेंगे। बस आपको चीजें कैलकुलेट करना अच्छे से आना चाहिए, जो मैं आपको सिखाऊंगा। तो ये इंपॉर्टेंट है भाई, इसको आपको पढ़ना है। अच्छा एक बात और ध्यान रखना, पांच मार्क्स का आएगा, लेकिन याद रखना इसको इंक्लूड करते हुए अल्फाबेट टेस्ट को भी इसी में इंक्लूड करेंगे। मैं आपको अल्फाबेट टेस्ट अलग से पढ़ाऊंगा, ये इसी का पार्ट है बेटा।
इसको मैं अलग से पढ़ाऊंगा। अब आपने कहा होगा सर ये वाला क्या है, इसके अंदर क्या पढ़ाओगे, तो आपने जैसे पढ़ा होगा एक वर्ड है इंग्लिश, इंग्लिश, ऐसा क्वेश्चन आपको मिल जाता है और आपको बोल देगा कि इस दिए गए वर्ड में अगर सारे के सारे लेटर्स को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर दें, फिर जो वॉवेल है उनको जस्ट पहले वाले से, कॉन्सोनेंट को उनके बाद वाले से इंटरचेंज कर दें, तो बताइए राइट से फोर्थ लेटर क्या होगा। ऐसे वाले क्वेश्चन। एक क्वेश्चन बन जाता है कि बताइए इस इंग्लिश वर्ड में लेटर्स के ऐसे कितने पेयर हैं जो एक दूसरे से उतनी ही डिस्टेंस पे हैं, जो एक दूसरे से उतनी ही डिस्टेंस पे हैं जितना वो अल्फाबेटिकल सीरीज में होते हैं। इस दिए गए वर्ड में लेटर्स के ऐसे कितने पेयर हैं जो एक दूसरे से उतनी ही दूरी पर हैं जितना कि अल्फाबेटिकल सीरीज में होते हैं। आपने पढ़ा होगा कि नहीं पढ़ा होगा? आप कहते थे ई के बाद एफ जी एक पेयर बन गया, एच आई एक पेयर यहां से बन गया, ऐसे बनाते थे कि नहीं बनाते थे? तो वो वाले क्वेश्चंस इसके अंदर बन जाएंगे। तो बड़े ही प्यारे क्वेश्चंस, और इस बार मैं आपसे वादा करता हूं कि कुछ नए और इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस आपको कराऊंगा जो बिल्कुल सरप्राइजिंग नए और अलग टाइप के आपको मिलेंगे। तो प्रॉपर देखिएगा। तो मतलब कुल मिला जुला के मैं कहूं जो मेरा रोड मैप है, इस रोड मैप के तहत ये दो एक ही टॉपिक हैं जिनको मैं अलग अलग तोड़ के दो अलग अलग दिन में पढ़ाऊंगा, जिन दोनों से मिलके कितने आपको मिलेंगे, पांच नंबर तय हैं, मिलेंगे और आपको इनको करना पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद अगर बात करेंगे बेटा कोडिंग डिकोडिंग, एक ऐसा टॉपिक जो पिछले कह सकते हैं कि 10 साल में, पिछले 10 साल में जग जाहिर हो चुका है कि इस टॉपिक से क्वेश्चन आते ही हैं। और अब चूंकि पीओ का एग्जाम दे रहे हो आप, तो पीओ के एग्जाम में क्या आएगा बेटा, सेंटेंस कोडिंग आएगी, चाइनीज कोडिंग जिसे कहते हैं, का ला टा वाले क्वेश्चन आते हैं, वो आपको मिल जाएंगे कितने क्वेश्चन, पांच। तो ये वाला टॉपिक भी आपको करना है। देखो दस नंबर सिर्फ इन्हीं दो टॉपिक से आपको मिलने वाले हैं। हो सकता है किसी के शिफ्ट में ना आए, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली आता है और इस बार भी पूछा गया था आरआरबी पीओ के एग्जाम में। ये दो चीजें आपको अच्छे से ध्यान रखनी। अब बात करेंगे बेटा डायरेक्शन एंड डिस्टेंस की, दिशा और दूरी, ये एक से तीन मार्क्स में क्वेश्चन आपको मिल सकता है, एक से तीन मार्क्स में। और इसमें ज्यादातर क्वेश्चन आपको कौन से मिलेंगे भाई, इसके अंदर जो ज्यादातर क्वेश्चन बेटा आएंगे ना वो ये वाले होंगे। कैसे आएंगे बेटा, ऐसे दे देगा कि P is three kilometre west of G, आगे who is three kilometre north of L, ऐसे करके क्वेश्चन आएंगे भाई। वो स्टोरी नहीं देगा कि महेश घर से निकला इतना चला, तो वो वाले क्वेश्चन कम आएंगे, ऐसे वाले क्वेश्चन आपको मिलेंगे। और मैं जब पढ़ाऊंगा तो इस बार मैंने टारगेट किया कि ऐसे वाले क्वेश्चन को ज़रा ज़्यादा फोकस करूंगा। और इसमें भी आपको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पूछ सकता है, इसमें भी आपको पूछ सकता है डायरेक्शंस क्या है, इसमें भी पूछ सकता है कि बताइए उसका राइट हैंड कहाँ पे भी फेस कर रहा। तो ऐसे वाले क्वेश्चंस बहुत मिलेंगे, तो इनको भी आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है भाई। लड़ाई हालांकि एक से तीन नंबर की है, लेकिन मैं ये एक से तीन को नहीं देख रहा हूं, मैं मेरे दिमाग में क्या चल रहा है, पैंतीस मार्क्स। मैं चाहूंगा कि आप इस पूरे के पूरे सिनेरियो को अच्छे से देखें, अच्छे से पढ़ें, ठीक है। और I wish हम जहां भी रहेंगे कोशिश करेंगे नियरेस्ट सेंटर जो हम जहां से भी हम अभी ये सेशंस ले रहे हैं, एग्ज़ाम टाइम पे नियरेस्ट सेंटर पे हमारी टीम भी भेजेंगे और प्रॉपर हम पता करेंगे कि क्या इस बार पूछा गया। और मैं लिखित रूप से दे सकता हूं कि जितना पढ़ाऊंगा उससे एक क्वेश्चन बाहर नहीं आएगा। तो आप प्रॉपर पढ़िए, इतना अनुभव है, भरोसा रखिए, बहुतों को पार लगाया, अब आपकी बारी है, बस हमसे जुड़ना है। फ्री ऑफ कॉस्ट सेशंस दे रहे हैं बेटा, तो अच्छे से एंजॉय कीजिएगा, ठीक है। तो डायरेक्शन डिस्टेंस हम करेंगे। उसके बाद ये देखो एक अलग सी चीज़ दिख रही होगी, क्या दिख रहा है आपको? मिक्स क्वेश्चन बेटा। तो मतलब आप जिस तरह से पढ़ाई नहीं करोगे वो पढ़ाई हम आपको कराएंगे। याद रखना बेटा, डेली रात को आठ बजे आपको जुड़ना है, डेली आठ बजे रात को जुड़ना है। आप अपना एक महीने दे दीजिए, Prelims हम निकलवा रहे हैं, उसके बाद Prelims पे नहीं रोकेंगे, मेंस भी पढ़ाएंगे भाई। आरआरबी क्लर्क का मेंस पढ़ाने जा रहे हैं, लाइव आएंगे शाम को सात बजे मेरा सेशन होगा, उसके बारे में आगे बात करूंगा। लेकिन भाई साहब आपको आना है और इस सेशंस को अटेंड करना है। देखो कितना तरीके से मैंने आपके लिए पूरा सिनेरियो रोड मैप तैयार किया है। स्ट्रैटेजी देख रहे हैं आप कि जो तीन टॉपिक आपको मैं पढ़ाऊंगा उसी तीन टॉपिक को फिर से रिवाइज कराने के लिए एक मिक्स क्वेश्चन की सीरीज यहां बनाऊंगा। मिक्स क्वेश्चन में अल्फाबेटिकल क्वेश्चंस भी होंगे, अल्फाबेट टेस्ट भी होगा और डायरेक्शन डिस्टेंस भी यहां पे मिलेगा बेटा, डायरेक्शन डिस्टेंस भी मिलेगा। याद रखिएगा जो मिक्स होगा उसके अंदर ये तीनों मिलेंगे। मतलब कहा जाए कि आपको पहले तीन टॉपिक कराने के बाद उन तीन टॉपिक को रिवाइज भी कराऊंगा, देखूंगा कि क्या आपसे क्वेश्चंस बन रहे हैं। अब जब ये तीन टॉपिक तुम कवर कर लोगे तुम्हारे नंबर कितने मिल जाएंगे, पांच, पांच, दस और उम्मीद है एक या दो यानी बारह नंबर। तीन टॉपिक से बारह नंबर ग्रैब कर लिए हो Prelims में। समझ में आई कहानी? तो मिक्स क्वेश्चन, जो तीन टॉपिक हुए तुरंत उन तीन टॉपिक को क्या किया हमने, फिर से तीनों मिक्स करके पढ़ाएंगे और मजा आएगा भाई। और ध्यान रखना टाइमर लगेगा इनमें, इनमें टाइमर लगेगा बेटा, टाइमर के साथ काम करेंगे, देखेंगे कितना तुमसे बन रहा कितना नहीं बन रहा। तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। चलो भाई आगे देखेंगे ब्लड रिलेशन, इसके बाद पढ़ेंगे भाई ब्लड रिलेशन। भाई देखो blood relation part one, blood relation part two, इसके अंदर पूरा ब्लड रिलेशन कवर हो जाएगा। ज्यादा फोकस हम करेंगे इसमें पजल वाले को, क्योंकि ब्लड रिलेशन का पजल फॉर्म बड़ा इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बहुत आएंगे और साथ ही साथ कोडिंग वाले क्वेश्चन भी आपको आ सकते हैं। ब्लड रिलेशन का पजल फॉर्म और कोडिंग फॉर्म, उन पे मैं ज्यादा फोकस करूंगा। इंडिकेटिंग फॉर्म भी आता है कि इशारे से रिश्ता बताया जाएगा, उन, उनके भी क्वेश्चन एक आध दो कराऊंगा, लेकिन ज्यादा फोकस इन दोनों पे रहेगा। पीओ का पेपर है यार, तो इनमें ज्यादातर क्वेश्चन आपको ऐसे मिलते हैं, तो इनको थोड़ा ध्यान देंगे। हाँ, वेटेज इनकी भाई साहब थ्री टू फाइव मार्क्स, तीन नंबर से लेके पांच नंबर का टारगेट लेके चल रहा हूं मैं। अब भाई देखो रैंकिंग की बात करते हैं, ऑर्डर एंड रैंकिंग एक ऐसा सेक्शन जो कह सकते हैं कि बहुत लोग अंडर एस्टिमेट करते हैं। इनमें ना कंपैरिजन वाले क्वेश्चन बहुत आएंगे, कंपैरिजन वाले क्वेश्चन बहुत आएंगे कि ये इससे ऊंचा है, ये उससे लंबा है, इसके मार्क्स इससे ज्यादा आए कम आए, अगर आया तो ये वाला क्वेश्चन बहुत आता है। इसके अलावा कुछ मिक्स क्वेश्चन भी, जैसे पोजीशन इंटरचेंज का कि दो बंदे हैं राइट राइट से बैठे, राइट लेफ्ट से, उन दोनों ने अपनी अपनी पोजीशंस बदल दी, ऐसे करके कुछ मिक्स क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे, तो सब मैं कवर कराऊंगा इसके अंदर, प्रॉपर देखिएगा। फिर उसके बाद देखो बेटा फिर से उसके बाद आप देख सकते हैं फिर से मिक्स क्वेश्चन, ब्लड रिलेशन और किसकी बात करें अगर रैंकिंग को मिक्स करते हुए मैं आपके सामने फिर से लेके आऊंगा, दोनों टॉपिक को मर्ज कर दूंगा और फिर से क्वेश्चन बनाऊंगा, अल्टीमेट क्वेश्चन होंगे। फिर आएगी बारी उसकी जिसके लिए शायद आपने तैयारी करी थी, कौन कौन से सिटिंग और पजल की बारी। इसके अंदर सर्कल रो के चांसेस ज़्यादा हैं, फ्लोर और बॉक्स के चांसेस ज़्यादा हैं, कुछ हो सकता है प्रोफेशन वाले क्वेश्चंस आ जाएं, हो सकता है कुछ ईयर और मंथ वाले आ जाएं, तो उनको भी करेंगे, प्रॉपर तैयारी से तैयारी करेंगे। देखो मुझे लगता नहीं कि reasoning में यहाँ से कुछ छूटने वाला है भाई, इनसे कम से कम पंद्रह क्वेश्चन तो आने, तीन पजल तो एक्सपेक्टेशन में मैं लेके चल रहा हूँ कि तीन पजल आपको यहाँ पे क्या होगी मिलेगी। अच्छा आगे जरा देखो क्या है भाई, आगे देखो क्या है बच्चा लोग। हाँ यहां कहानी देखो किसकी आ रही है भाई, पजल्स भी इंक्लूड होंगे। पजल्स के अंदर जितने तरीके के पजल्स एग्जामिनर आपको दे सकता है, मैं फिर से बता रहा हूं, फ्लोर वाले, एज वाले, प्रोफेशन वाले, इसके अलावा अगर बात करूं तो आ, हो सकता है फ्लोर और फ्लैट वाले, भाई पीओ है तो थोड़ा स्टैंडर्ड अच्छा देगा, मुझे नहीं लगता है कि इसके बाद आपको कोई क्वेश्चन छूटेगा। तीन पजल या चार पजल आएगी, दो पजल नहीं आएंगी, और मैं आपको तीन की तीन या चार की चार पजल बनवा के छोड़ूंगा। बस आप ये सेशंस देख लेना, काफी प्रैक्टिस कराऊंगा, लगभग चार से पांच क्लास पजल की दूंगा, मोर देन सफिशिएंट होगा। मिक्स क्वेश्चन फिर लेके आएंगे भाई यहाँ पे, इन मिक्स क्वेश्चन के अंदर ब्लड रिलेशन, रैंकिंग और सिटिंग की कहानी आपको मिलेगी। तीन टॉपिक फिर मर्ज करेंगे, एक टेस्ट पार्ट ऑफ आपका काइंड ऑफ होगा कि कितना पढ़ा कितना समझा, वो सब कुछ यहाँ पे मिलेगा। और उसके बाद मेरा फेवरेट सिलोगिज्म, सिलोगिज्म और इनइक्वालिटी का टॉपिक हम कवर करेंगे। 10 नंबर इनसे उम्मीदें मेरी हैं, और अगर 10 नंबर ओवरऑल लेके चलें तो 35 का पेपर है, इतना ही पढ़ना है आपको, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना। सिलॉक्स में सिंपल सिलॉक्स पढ़ने हैं, ओनली अ फ्यू को थोड़ा फोकस करेंगे, ओनली को थोड़ा फोकस करेंगे, ईदर और को थोड़ा फोकस करेंगे। सेम एज अगर इनइक्वालिटी की बात करेंगे तो हर बार की तरह इस बार भी सिंपल आएगी। ईदर और वाले क्वेश्चंस आ सकते हैं, जो हाइड ईदर और बनाता है यूनिवर्सल केस वो आ सकता है, उसके बारे में बात करेंगे भाई। तो I wish आपको ये रोड मैप मेरा समझ में आया होगा। 35 नंबर की कहानी है जो मुझे आपको सुनानी है, और उसके बाद अभी खत्म नहीं हुआ है, इसके बाद देखो क्या होगा भाई साहब। इनइक्वालिटी को दो पार्ट में खत्म करने के बाद मैं डेटा सफिशिएंसी भी पढ़ाऊंगा। पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है मुझे कि इस बार डेटा सफिशिएंसी से एक आध दो क्वेश्चन दे सकता है एग्जामिनर, हालांकि मेंस में देना शुरू कर दिया है, लेकिन पता नहीं अंदर से एक आवाज आ रही है कि भाई डीएस इस बार आ सकता है, तो डीएस को भी इस बार हम प्रॉपर पढ़ेंगे, ठीक है। तो डीएस को भी प्रॉपर हम पढ़ेंगे। और याद रखना 5 नंबर का सेगमेंट है, 5 नंबर दे देता है आपको तो पढ़ के चलेंगे, ठीक है। तो डेटा सफिशिएंसी को मैंने इंक्लूड किया। जब देखो भाई ये तीन खत्म हुए तो फिर इन तीनों का देखो क्या हो गया, एक फाइनल मिक्स क्वेश्चन आ गया। मिक्स क्वेश्चन में सिलॉक्स, इनइक्वालिटी, डेटा सफिशिएंसी तीनों आ गए भाई। क्लियर? मतलब कहा जाए तो आपके सामने कुछ भी छोड़ूंगा नहीं। अच्छा, इनइक्वालिटी का जो पार्ट 2 है इसके अंदर मैं मिसिंग, मिसिंग और मिसिंग के साथ साथ कोडेड दोनों तरह की इनइक्वालिटी कराऊंगा। मिसिंग में भी हो सकता है रिवर्स वाली मिसिंग कराऊं, तो मुझे नहीं लगता कि इसके बाद कुछ आपका छूटेगा, ठीक है। सेशंस देख लेना, इतने टॉपिक पढ़ने। देखो भाई अब कहा जाए तो ये हमारा एंड है, यहां तक हमारा टॉपिक एंड हो चुका है, खत्म। इतने में प्री क्लियर हो जाएगा बेटा, इतने की प्रैक्टिस करेंगे। उसके बाद जब मिक्स क्वेश्चन हो जाएगा तो भैया ये देखो प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व कराऊंगा बेटा। ये देखो प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व होगा, जरा देखें तो पिछले साल का पेपर आया कैसे था। प्रीवियस ईयर पेपर का दूसरा सेट सॉल्व कराऊंगा, देख लो भाई पेपर 1 पेपर 2 दो सेट सॉल्व कराऊंगा भाई। दो सेट से आपको ये अंदाजा लग जाएगा कि पिछले साल पेपर कैसा आया था। अंदाजा लगने से और एक्सपेक्टेशंस बढ़ जाती है। मैं इवन ये भी देखूंगा कि पिछले साल क्या कट ऑफ गया था, उसके रिस्पेक्ट में पेपर ऐसा था तो इस बार का पेपर क्या आएगा। जब पिछले साल के दो पेपर तुम डन कर लोगे उसके बाद बेटा देखो फिर हम बनाएंगे अपने इस साल के एक्सपेक्टेड पेपर। एक मॉडल पेपर बनेगा, जिस मॉडल पेपर में मैं आपको पढ़ाऊंगा, बताऊंगा कि भैया इस साल का पेपर कैसा आएगा। मोर देन सफिशिएंट वाली कहानी है बेटा, मोर देन सफिशिएंट, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना। मॉडल पेपर देख रहे हो कितने सारे कराऊंगा आपके सामने यार, मैं तो लिख के दे रहा हूं कि इन्हीं में से कोई ना कोई पेपर उसी तरह से एज इट इज मिल सकता है। थोड़ा बहुत चेंजेस आएंगे, लेकिन जो मॉडल पेपर में कराऊंगा ना बस इतने से ज्यादा कुछ नहीं। सोचो पहले मैं आपको टॉपिक क्लियर कराऊंगा, फिर आपको मैं मॉडल पेपर भी पढ़ाऊंगा। अच्छा एक बार फिर से बोलूंगा, सेशन हमारा बस ऑलमोस्ट ही खत्म होने वाला है। आपको अगर किसी टॉपिक का बेस ही क्लियर नहीं, बेस क्लियर ही नहीं है कि कैसे पढ़ें सिलोगिज्म, इनइक्वालिटी क्या, तो भाई ये रिक्वेस्ट करूंगा कि मैं क्रैश कोर्स में क्वेश्चंस कराऊंगा, बेसिक्स जो होगा आप पढ़ लीजिएगा। आपको बेसिक्स कहाँ से पढ़ना है तो परेशान मत हो, सब कुछ मिल जाएगा यहाँ पे। डिस्क्रिप्शन में जाओ, मैं भी दिखाता हूँ आपको, ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, करना कुछ नहीं, आपको हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है बेटा, magnetbrains.com। जब उसको ओपन करोगे, ओपन करने के साथ ही आपको दिखेगा क्या, ये वाला कुछ डैशबोर्ड लिंक आएगा, क्लिक कर लेना। डैशबोर्ड में नीचे की तरफ जाना, टॉप कोर्सेस में नीचे जाना, ठीक। जब आप नीचे जाओगे बेटा तो आपको पता क्या चलेगा, नीचे चलते चले जाना, यहां दिखेगा बैंक एंड इंश्योरेंस, ठीक है बेटा। यहां क्या दिखेगा, बैंक एंड इंश्योरेंस। इस पर जब टिक करोगे ना तो ये देखो हमारे सेशंस आ जाएंगे। आपको कुछ नहीं करना है इसमें, आपको बस IBPS PO पे क्लिक करना है। भाई पीओ की तैयारी कर रहे हो, पीओ पे टिक करोगे, देखो reasoning का, मैथ्स का फुल कोर्स, reasoning का फुल कोर्स, इसका बैंकिंग अवेयरनेस भाई मेंस में आता है उसका फुल कोर्स, करंट अफेयर्स तो डेली भाई वीकली आपको चल ही रहे, ये पूरी कहानी शुरू हो जाएगी। अच्छा, इसके बाद भाई आप इस पे मान लो क्लिक करें, वॉच नाउ पे गए, जैसे ही वॉच नाउ पे जाओगे आपके सामने पूरा पूरा डैशबोर्ड खुल के आ जाएगा। डैशबोर्ड खुल के आ जाएगा, वहां पे आपको टॉपिक वन से लेकर पूरे टॉपिक का बेस मिल जाएगा। मतलब आप ये मान चलो अल्फाबेटिकल सीरीज का बेस, डायरेक्शन डिस्टेंस का बेस, सब कुछ वहां मिल जाएगा। जाओ, जितने भी पार्ट में बने सब कुछ पढ़ लो, डाउनलोड कर लो, फ्री है यार, फ्री एक्सेस है, कोई चार्ज नहीं, कहीं कोई ऐसा सिक्योरिटी नहीं लगा कि आपको पहले पे करना पड़ेगा, फिर सब कुछ फ्री। क्लियर है? तो आपको ये काम कर लेना बेटा। सेशन हमारा कल से शुरू होने वाला है, तो सबसे पहले सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं। ऐसे ही पढ़ते चलना, मेहनत करते चलना, जैसे जैसे मैंने बताया वैसे हम आपको रोड मैप के थ्रू ले चलेंगे। तो बने रहिए और कोशिश करिए कि ये सब कुछ आपको जो हम फ्री में दे रहे हैं, इस फ्री को फ्री की तरह मत समझिए, सीरियसली लीजिएगा और इस बार एग्जाम क्वालिफाई करना है। बस आज अगर आपको मेरी बातें थोड़ी अच्छी लगी हों तो भाई साहब लाइक और शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना, और मैग्नेट ब्रेन्स का जो कंपटीशन चैनल है इसको लोगों तक फैलाओ कि भाई अगर कंपटीशन के लिए पैसा नहीं है तो घबराए मत, आइए हमारे पास, अनयूजुअल तरीके से पैसे मत भरिए। लोगों को देखा है मैंने फीस ले लेके क्या पढ़ाते हैं भगवान जाने, और आप वहाँ पहुँचते जाते हो। बचाओ पैसे को, पैसे की कीमत समझो। जब सब कुछ आपको फ्री में हम दे रहे हैं, और ऐसा भी नहीं जो भी आपको पढ़ाता है सिर्फ फ्री पढ़ा के छोड़ देता है, आपको तो पता भी नहीं होता कि सिलेबस क्या है। जितना पढ़ाया जितना बोला आपने मान लिया हाँ उतना हो गया। और शायद यही है कि भारत में कंपटीशन में क्वालिफाई करने वाले बच्चों का जो प्रतिशत है वो एक प्रतिशत है।
निन्यानवे प्रतिशत लोग फेल हो जाते हैं क्योंकि उनको पता ही नहीं है ना सिलेबस क्या है, पढ़ना कितना है, किस तरीके से पढ़ना है, मिसगाइड कर रहे हैं, पैसा लूट रहे हैं, व्यापार बना दिया है। तो उस व्यापार से निकलो, शिक्षा को शिक्षा की तरह ग्रहण करो। हम आपको फ्री में पढ़ा रहे हैं तो पढ़ो, हमारा कोई औचित्य नहीं, हम सिर्फ फ्री में चाहते हैं। हम चाहते हैं कि गरीब का बच्चा भी पढ़ के आगे निकले, हम चाहते हैं कि आप आगे निकलें। तो चलिए भाई, इसी के साथ कल हम मिलेंगे आपके सामने पहले टॉपिक के साथ। तो बस कमर कस लीजिए, एक कॉपी बना लीजिए, नोट्स लेके चलिएगा और I wish इस बार अगला नंबर आपका होगा। Thank you so much and take care.